Hello guys, welcome to my YouTube channel L K classes and my name is Lalit. Guys आज हम बात करने वाले हैं आपके दिल्ली डाइट से related. Guys admission process start हो चुका है। गाइस इसके लिए मैं पहले से ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना चुका हूं कि आफ्टर ट्वेल्थ आप टीचिंग के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं या कैसे टीचर बन सकते हैं। तो गाइस उसके लिए दिल्ली डाइट सबसे बेस्ट ऑप्शन माना जाता है। गाइस दिल्ली डाइट के अंदर आप अपने D.el.ed कर सकते हैं, D S D P S E कर सकते हैं, जिससे आप डायरेक्टली primary teacher बन सकते हैं। तो गाइस primary teacher बनने के लिए आपको डाइट में एडमिशन लेना होता है। गाइस जिसका एडमिशन प्रोसेस ट्वेल्थ के बाद से स्टार्ट होता है। गाइस इसके लिए मैंने एक ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको आई बटन पे भी आ जाएगा और साथ ही साथ गाइस आपको डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप प्लीज़ उसको जाके पूरी वीडियोस को देखें। बाद में आपको गाइस इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस मैं पूरा बताया था। गाइस मैंने आपको पहले ही बताया था कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस एक अगस्त मतलब यानी कि अगस्त के फर्स्ट वीक से स्टार्टेड हो जाएगा। तो गाइस अगस्त के थर्ड I mean third अगस्त से गाइस ये एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, यानी कि रजिस्ट्रेशन आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन कराना होता है। तो गाइस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। गाइस आज हम इस वीडियो में बात करने वाले इंपॉर्टेंट डेट्स की कि कब से कब तक रजिस्ट्रेशन चल रहा है, साथ ही साथ क्या प्रोसेस रखा गया है, पूरी की पूरी फुल इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं दिल्ली डाइट से रिलेटेड, D.el.ed से रिलेटेड। तो गाइस प्लीज इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, साथ ही साथ अपने सारे फ्रेंड्स को शेयर भी करें जिससे उनको मिल सके, क्योंकि गाइस इसकी लास्ट डेट दस अगस्त है। तो गाइस ये बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम है, इसके अंदर आपको अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस रजिस्ट्रेशन <clears throat> करना होगा। उसके बाद से गाइस कट ऑफ आना स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ गाइस जो दिल्ली डाइट है वो S C E R T द्वारा कराया जाता है गाइस, जिसके बारे में पहले डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ। गाइस आपको रजिस्ट्रेशन कराने के लिए ओनली गाइस आपको twenty five rupees I mean two fifty rupees आपको रजिस्ट्रेशन फीस चार्जेस रखे गए हैं, ढाई सौ रुपये जो गाइस हर साल रखे ही जाते हैं। तो गाइस इसके अंदर मैं आपको सॉरी सारी इन्फॉर्मेशन, गाइस ये प्रोस्पेक्टर है दिल्ली डाइट्स का, इसका भी गाइस मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा जिससे आप डायरेक्टली प्रोस्पेक्टर को डाउनलोड करके अपने अकॉर्डिंग ही पढ़ सकते हैं। तो गाइज सबसे पहले मैं आपको इसकी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बताने वाला हूँ कि कब से कब तक एडमिशन प्रोसेस चलेगा। तो गाइज आपको पता है ये दिल्ली जो दिल्ली डाइट होती है वो गाइज गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही कॉलेज इंस्टीट्यूट कराते हैं। तो दिल्ली डाइट्स के लिए गाइज नौ टोटल गवर्नमेंट कॉलेज है और छब्बीस आपके प्राइवेट कॉलेज यानी प्राइवेट इंस्टीट्यूट है। तो गाइज जो फर्स्ट लिस्ट है वो गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट है। गाइज आप देख सकते हैं जो नाम है और साथ में आपका आपको उनका मोबाइल नंबर और कितनी नंबर ऑफ सीटीज है सीट है गाइज वो भी आपको मेंशन की गई है, तो आप देख सकते हैं। गाइज सबसे बेस्ट मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपका या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में आपका अगर एडमिशन हो जाता है तो वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट हो जाता है। तो गाइज ये अकॉर्डिंग कट ऑफ के अकॉर्डिंग होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं कौन कौन से कॉलेजेस हैं। गाइज ये सारी कॉलेज की list total guys nine colleges हैं, आप ये देख सकते हैं। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ, या आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या गाइज आप मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर आपको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर आपको ये पूरा कट ऑफ मिल चुका है। अब गाइज बात करते हैं, ये हमारे प्राइवेट कॉलेजेस की लिस्ट है गाइज।
गाइस आप देख सकते हैं सारे के सारे कॉलेजेस की लिस्ट, साथ में उनका मोबाइल नंबर। तो गाइस ये सब मेंशन किया गया है। और साथ तो गाइस अब बात आ जाती है गाइस आपके कुछ इंपॉर्टेंट डेट से रिलेटेड। तो गाइस यहाँ देखो डायरेक्टली मेंशन किया गया, शेड्यूल दिया गया है कि जो एडमिशन दिल्ली डाइट्स के लिए या फिर डी पी एस सी के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थ्री के लिए, तो गाइस <clears throat> जो एडमिशन सेशन है यानी कि जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो आपका ऑनलाइन यानी बाय इंटरनेट के थ्रू ऑनलाइन ही आपको करना होगा, जिसमें गाइस तीन अगस्त से लेकर दस अगस्त गाइस की फाइनल डेट रखी गई है, यानी कि आप तीन अगस्त से लेकर दस अगस्त के बीच में आप जाकर आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और गाइस रजिस्ट्रेशन के लिए साइड में आपको आ, आपको साइट भी दे रखी है W W W dot S C E R T Delhi admission dot nic dot in. Guys का मैं डायरेक्ट लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा और आपको आगे वीडियो में बताऊंगा भी किस तरीके से आपको प्रोसेस करना है। तो गाइस उसके बाद जो गाइस तीन तारीख से दस तारीख तक आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। गाइस ये फाइनल डेट है, मैं कहूंगा कि आप फाइनल डेट आने से पहले ही रजिस्ट्रेशन करा लें, जिससे आप ये साइट थोड़ी क्रैश होने से बच सके। अब बचा अब क्वेश्चन आता है गाइस इलेवन ट्वेल्व। गाइस जैसे कई सारे स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कर देते हैं लेकिन उनको फिर भी कोई सारी मिस्टेक्स होती हैं या फिर कोई कुछ चीज़ें रॉन्ग फिल कर देते हैं, तो उस कंडीशन में गाइस उनके लिए टू डेज रखे गए हैं इलेवन एंड ट्वेल्व, जिसमें वो कोई भी एडिटिंग या करेक्शन कर सकते हैं। गाइस ध्यान से क्लियरली सुन लेना, बिल्कुल अच्छे से समझा रहा हूँ। गाइस चार चीज़ें जो आप करेक्शन नहीं कर पाओगे, यानी कि आपका नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। तो गाइस क्लियरली सुन लीजिए, चार चीज़ें, नेम है आपका, डेट ऑफ बर्थ है एंड ईमेल आईडी है एंड मोबाइल नंबर। तो गाइस चार चीज़ बहुत सोच के अच्छे से क्लियरली देखकर जो ट्वेल्थ में आपकी मार्कशीट में या जो ट्वेल्थ में आपके जो आपने आपने डाउनलोड किया है, आपका मार्कशीट डाउनलोड हुई है आपकी, यानी कि जो आपके नंबर आए हैं, तो गाइस उसके अकॉर्डिंगली आप अपना रिजल्ट के अकॉर्डिंग अपना फिल करना, जो भी उसके अंदर फिल नाम लिखा हुआ है, डेट ऑफ बर्थ जो मेंशन है उसके अकॉर्डिंग ही आपको गाइस इसके अंदर फिल करना है। अब गाइस बात आ जाती है फोर्टीन। गाइस फोर्टीन अगस्त को display the rank of candidate as per to be the prescription prospectus. तो गाइस इसके अकॉर्डिंग फोर्टीन से आपकी रैंकिंग आना स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस उससे पहले सबसे पहले जो सबसे फर्स्ट आपकी जो मेरिट लिस्ट है गाइस, यानी कि इसके अंदर एडमिशन के लिए कोई एंट्रेंस नहीं देना है आपको, ओनली गाइस आपके नंबर बेस्ड ही आपका एडमिशन होगा, यानी कि मेरिट लिस्ट निकलेगी, जिस मेरिट लिस्ट में guys accordingly first merit cut off list निकलेगी, जिसमें जिसका नाम आता है तो गाइस वो अकॉर्डिंगली अपना एडमिशन करा ले। अगर गाइस अगर आप, आप फर्स्ट अगर आपका फर्स्ट में नाम आ जाता है और आप आ, कराते नहीं हो अपना एडमिशन, यानी कि आपको अपने अकॉर्डिंग कॉलेज नहीं मिल पा रहा है, तो उस कंडीशन में गाइस आपको अपनी सीट को फ्रीज करना होगा और उसके बाद आपको इन्फॉर्म करना होगा। अगर आप उसको फ्रीज नहीं करते अपनी सीट को, तो उस कंडीशन में गाइस उस कंडीशन में गाइस वो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा और उसके बाद नेक्स्ट कट ऑफ में आपका नाम नहीं आएगा। तो गाइस सबसे पहले अपनी सीट में आप आपको अपनी फीस सबमिट करनी पड़ेगी। फीस सबमिट करने के बाद वो सीट को आप फ्रीज करने के बाद आप वापस नेक्स्ट राउंड के लिए यानी कि नेक्स्ट मेरिट लिस्ट के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। ओके गाइस, इसका प्रोसेस भी मैं आपको पूरा कंप्लीट बताऊंगा कि किस तरीके से करना है। तो गाइस अब बात आती है सेवनटीन से लेकर जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगी उसका सेवनटीन से नाइनटीन के बीच में गाइस आपको सीट अलॉट हो जाएंगी, यानी कि उसका आपको उसी के बीच में जो, जो भी आपको कॉलेज अलॉट होते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको उन कॉलेज में जाकर अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट कराने पड़ेंगे और अपना फॉर्म फिल करके देना पड़ेगा, जिससे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आपको बाद आपको सीट प्रोवाइड कर दी जाएगी। एंड गाइज अब गाइज चौबीस तारीख को आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट आएगी। ऐसे ही गाइज उसका भी चौबीस से लेकर पच्चीस तारीख के बीच में आपका एडमिशन चलेगा। एंड गाइज जो हमारी थर्ड कट ऑफ है, I mean third जो मेरिट लिस्ट है गाइज वो ट्वेंटी सेवन अगस्त को आएगी। उसके अकॉर्डिंग उसके फिर दो तीन दिन तक गाइज उसके सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस चलेगा, जिसमें आपको अपना फॉर्म फिल करके अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कॉलेज में जाके सबमिट कराने पड़ेंगे। तो गाइस इस तरीके से आपकी कट ऑफ निकलने वाली है, यानी कि मेरिट लिस्ट। गाइस इससे रिलेटेड कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ गाइस कमेंट्स कीजिए, जिससे आपके मैं डाउट सारे डाउट क्लियर कर सकूँ। तो गाइस ये तरह पूरा प्रोसेस रहने वाला है। और गाइस यस क्लियरली सुन लीजिए, जब आपको सीट अलॉट हो जाएगी तो गाइस आपको सीट अलॉट हो जाएगी तो उससे पहले गाइस आपको अपनी काउंसलिंग के लिए, यानी कि जब कट ऑफ आ जाएगी तो उसके काउंसलिंग के लिए आपको वन थाउजेंड पे करने होंगे। यार गाइस ध्यान से क्लियरली सुन लेना, ये not refundable होते हैं और जो आपने अपना रजिस्ट्रेशन चार्ज दिया है वो भी not refundable होता है। इन केस अगर आप <clears throat> अपना काउंसलिंग फी कर देते हो उसके बाद आपको कोई सीट अलॉट होती है तो गाइस आपको जो बाकी रिमेन अमाउंट है वो आपको पे करना होगा अपने कॉलेज में जाके, यानी कि कॉलेज की फीस सबमिट करनी होगी। इन केस अगर आप वो कॉलेज नहीं चाहते हो तो गाइज आपको पहले ही उनको क्लियरफाई करना होगा, बताना होगा कि आ, लेकिन उससे पहले गाइज आपको आपको one thousand rupees counselling fees submit करनी पड़ी। विदाउट काउंसलिंग फीस आपका नाम अलॉटेड नहीं किया जाएगा। और साथ ही साथ गाइज जब आपका कॉलेज में नेम आ जाएगा तो आपको अठारह सौ रुपये और सबमिट करने पड़ेंगे, जो गाइज फीस में ही एडजस्ट हो जाएंगे। अगर आप कॉलेज उसी कॉलेज में एडमिशन लेते हो तो बेस्ट, अगर नहीं लेते हो, अगर आप नेक्स्ट कट ऑफ का इंतजार करते हो तो गाइज आपको वहाँ उस चीज़ के लिए आपको बताना होगा, जिस कंडीशन में आपको आपका जो नेम है वो नेक्स्ट कट ऑफ के लिए प्रमोट कर दिया जाएगा। Okay guys, so guys that is guys ये सारी इंपॉर्टेंट डेट है, यानी गाइज प्लीज ध्यान से सुन लीजिए, तीन अगस्त से लेकर दस अगस्त तक गाइज ये रजिस्ट्रेशन चलेगा। एंड गाइज नेक्स्ट मोर ये सारी बाकी सारी अदर डिटेल्स है जो मैं पहले ही ऑलरेडी आपको आ, मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ। ओके गाइज, सो गाइज अब हम चलते हैं हमारी डायरेक्टली एडमिशन प्रोसेस पे कि किस तरीके से एडमिशन होगा। तो गाइज चलिए सबसे पहले आप अपने गूगल को खोलेंगे और गूगल पे जाकर गाइज अपनी गाइज साइट सर्च मारेंगे। गाइज जैसे ही आप अप, अपने गूगल पे सर्च करेंगे D S C R T Delhi admission dot nic dot in, तो गाइज आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा। गाइज इसका लिंक मैं ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूँ अपने डिस्क्रिप्शन में। गाइज आप वहाँ पर लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके भी आप डायरेक्ट यहाँ पर आ सकते हैं। गाइज सबसे पहले आप देखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे आपको, लेफ्ट टॉप कॉर्नर पे आपको प्रोस्पेक्टर गिवन किए गए हैं D.el.ed के लिए और आ, आपके D P S C के लिए। तो गाइस यहाँ पर आप प्रोस्पेक्टस पर क्लिक करके जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो सब इसमें से ले सकते हैं। तो गाइस ऑलरेडी मैं इसके ऊपर डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, जिसका लिंक भी आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप पहले उसको देख सकते हैं कि D El Ed and D P S C क्या है और क्या चीज़ होती है, जो किस तरीके से इसमें टीचिंग टीचर बन सकते हैं। तो उसके बाद गाइस यहाँ पर नीचे ही आपको उसके एडिशनल लिंक प्रोवाइड किया गया है, जिसमें apply for D El Ed two thousand twenty one and apply for D P S C के लिए आपको लिंक प्रोवाइड किया गया है। गाइस आप डी पी एस सी में लिंक अप्लाई करना चाहते हो डी पी एस सी पे क्लिक करेंगे, D.el.ed में अप्लाई करना चाहते हो D.el.ed पे क्लिक करेंगे। गाइस दोनों का प्रोसेस बिल्कुल सिमिलर है। तो गाइस मैं D.el.ed पे अप्लाई करता हूँ एंड गाइस D.el.ed पे जैसे ही आप अप्लाई करोगे आपको आपको registration for candidate sign in करना होगा। गाइस उसके लिए आपको काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड ये मेंशन होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, लेकिन गाइस ये तो आपके पास नहीं है। तो गाइस आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ आपको नीचे सबसे नीचे मिलेगा फ्रेश कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। आप फ्रेश कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो करनी हो जाएगी, आप उसको देख पढ़कर एक बार अपना एग्री पर क्लिक कर सकते हैं। गाइस जैसे यहाँ नीचे आपको मेंशन किया गया एग्री, एग्री पे क्लिक करेंगे आप। एग्री पे क्लिक करते ही आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल ओपन हो जाएगा। यहाँ लिखा है आपका कैंडिडेट नेम, आपका father name, mother name, date of birth. Guys date of birth में डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल क्लियर ही अच्छे से देख कर फिल करना है, क्योंकि ये दोबारा से आप इसमें एडिट नहीं कर सकते हो। और साथ ही साथ गाइस अपना कैंडिडेट नेम भी एडिट नहीं कर सकते हो, जो मैं आपको पहले ही चार चीज़ें बता चुका हूँ। तो गाइस इन चीज़ों को फिल करेंगे, जेंडर अपना फिल करेंगे, मेल या फीमेल, और साथ ही साथ अपना गाइस हमारे दिल्ली का इंडिया का I S I S D code ninety one होता है, तो उसको आप छेड़ेंगे नहीं। और साथ ही साथ गाइस अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे और अपनी ईमेल I D fill करेंगे। गाइस उसके बाद अपना जो भी आपका पासवर्ड है वो दोनों के दोनों क्रिएट करेंगे, जो आपको पासवर्ड चाहिए वो दोनों पासवर्ड आप बना लेंगे। गाइस पासवर्ड आपको थोड़ा पासवर्ड बनाने के बाद गाइस सिक्योरिटी पिन जो नीचे मेंशन किया गया है Q one G two four, guys इन सबको फिल करने के बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। गाइस जैसे ही आप अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन फिल कर देंगे तो फिल करने के बाद अपना पासवर्ड बनाने के बाद आप गाइस यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपसे पूछेगा do you wish to act submit, तो गाइस येस पे क्लिक करना। येस पे क्लिक करने गाइस जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो गाइस आपके सामने ऐसा पेज आएगा, उसको स्क्रॉल करके देख लेना ऊपर नीचे। तो गाइस यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है जो भी आपने फिल करी थी। तो गाइस उसको आप पहले एक बार अपनी सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर लेना, ऊपर से आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ, आपके फादर नेम, मदर नेम, इन सारी इन्फॉर्मेशन को चेक कर लेना। और चेक करने के गाइस आप आपका आपका पासवर्ड नहीं मेंशन किया दिखाया जाएगा फॉर सिक्योरिटी पर्पस। एक बार डिटेल चेक करने के बाद गाइस आप फाइन फाइनल सबमिशन कर देंगे। गाइस फाइनल सबमिशन करने के बाद आपका एक न्यू इंटरफेस खुल जाएगा। गाइस ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। गाइस यहाँ आपको लिखा गया है कि रजिस्ट्रेशन आपको मेल भी आ जाएगा और साथ साथ गाइस आपको मैसेज भी आ जाएगा N C N C E R T की तरफ, S C E R T की तरफ से।
तो गाइज यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ लिखा आपको स्टेप्स दिए हुए हैं। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट हो चुका है, फिर आपको application form, qualification detail, contact detail, upload document and images, final submission and pay registration fees. Guys ये सारे आपको स्टेज के प्रोसेस को करना है। तो गाइज यहाँ पर एप्लीकेशन डिटेल, गाइज आपके पास एप्लीकेशन नंबर आ चुका है। तो गाइज इसके अकॉर्डिंगली आप अपना रजिस्ट्रेशन आगे प्रोसेस कर सकते हैं। तो गाइज सारा प्रोसेस होने के बाद वापस आप अपने लॉगिन पेज पे आएंगे जो बिल्कुल स्टार्टिंग में आपको मिला था। तो गाइज यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे, अपना पासवर्ड फिल करेंगे और यहाँ पर अपना सिक्योरिटी पिन फिल करेंगे। उसके बाद आप साइन इन कर देंगे। जैसे कि आप साइन इन कर देंगे, आपका यहाँ पर जो मैं आपको पेज बताया था दोबारा से यहीं पर ही आ जाएगा। गाइस यहाँ पर लिखा है एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन डिटेल। गाइस इस पे एप्लीकेशन डिटेल वाले ऑप्शन पे जो नीचे रेड में लिखा है इस पर क्लिक करेंगे और आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा। गाइस हमने क्लिक किया तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुल चुका है। यहाँ पर गाइस आपको दोबारा से अपनी जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है ऑलरेडी कुछ नेम, फादर नेम फिल होगा। गाइस अपनी डेट ऑफ बर्थ भी आपको यहाँ पर फिल आपको करेक्टली फिल करनी है। फिर जेंडर नेम आपके ट्वेल्थ में गाइस यहाँ लिखा है state from where the twelfth qualified, किस स्टेट से। गाइस मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ जो दिल्ली के हमारे कैंडिडेट होते हैं उनके लिए पहले से सीट रिजर्व होती है, यानी कि उनको पचासी परसेंट इन्हीं को इन्हीं बच्चों का एडमिशन मिलेगा और जो पंद्रह परसेंट है गाइस वो अदर स्टेट के बच्चों को मिलेगा एडमिशन। तो गाइस आपको स्टेट मेंशन करना बहुत जरूरी हो जाता है। और दिल्ली के हैं तो गाइस उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है क्योंकि उनके पास पचासी सीट पहले से ही रिजर्व है। तो गाइस अगर आप दिल्ली के हो दिल्ली, अगर आप आउटसाइड दिल्ली है तो आउटसाइड दिल्ली पे क्लिक करेंगे। एंड गाइज आप कैटेगरी करेंगे गाइज आप S C S T O B C guys जो भी हो आपके पास उसका डॉक्यूमेंट भी होने चाहिए। तो गाइज इस पर क्लिक करेंगे। एंड गाइज बात आती है अगर what of the ex service defence personnel, guys इसमें आप अपना नो पे क्लिक करेंगे। एंड मुस्लिम माइनॉरिटी हो तो आप गाइज अपना यस नो करके, एंड नेशनल कैडेट क्रॉप में यानी आप एन सी सी उसमें रहे हो तो अगर एन सी सी में आप पहले रहे हो तो येस, अगर नहीं है तो नो करके कैसे सारी इन्फॉर्मेशन क्लिक कर देंगे। अगर आप स्पोर्ट पर्सन हो यानी कि अपने अपने स्कूल में जोनल लेवल या स्टेट लेवल तक खेला, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो गाइज आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा personal person for the disability, उसको कोई प्रॉब्लम वाला डिसेबल है किसी तरीके से, तो गाइज वो उस पर येस या नो, क्योंकि उसमें एग्जाम्पशन मिलती है। तो guys and what to be the Delhi D S S employee, तो ऑलरेडी अगर आप uh, उसमें वर्क करते हैं या ऑलरेडी आपने पहले एडमिशन ले रखा है तो गाइज वो भी आपको मेंशन करना होगा। एंड गाइज यहाँ लिखा है do you want Urdu and Punjabi as a teaching subject. अगर गाइज अगर आपको टीचिंग सब्जेक्ट उर्दू या पंजाबी में चाहिए, गाइज ये लैंग्वेज सब्जेक्ट है, कई सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको पंजाबी आती है या उर्दू आती है, उन्होंने पढ़ी स्टडी करी है, तो गाइज वो भी एज अ सब्जेक्ट के रूप में इस चीज़ को ले सकते हैं। एंड गाइज अगर ले अगर करना है तो यस, नहीं करना तो आप नो पे क्लिक कर सकते हैं। एंड गाइज सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नया इंटरफेस खुल जाएगा। ये क्वालिफिकेशन डिटेल के लिए है। गाइज इसके अंदर आपको पहले टेंथ की अपनी डिटेल फिल करनी है। गाइज आपको अपना पासिंग स्टेटस सेट करना है कि पास्ड हो, और ऑब्वियसली गाइज आप पास हो गए तभी आप ट्वेल्थ में आओगे।
पता नहीं ये कैसा ये कैसा दिया गया है इन्होंने वाला इन्फॉर्मेशन। एंड गाइस बात करते हैं आपका पासिंग ईयर। तो गाइस पासिंग ईयर के लिए आपको यहाँ जो भी आपने अठारह में, सत्रह में, बीस में जब भी आपने क्लियर किया है तो गाइस इसको ईयर मेंशन कर देंगे। वैसे तो जो भी आपका ईयर है। एंड गाइस का आपका बोर्ड रोल नंबर मेंशन करना है, आपका बोर्ड या सी बी एस ई से हो, जिस भी बोर्ड से हो आप गाइस, वो आपको बोर्ड यहाँ पर सर्च करना है, वो आपको सर्च हो जाएगा। एंड गाइस साथ ही साथ आपको एंड गाइस साथ ही साथ आपको अपना रिजल्ट मोड बताना है कि गाइस आपका परसेंटेज परसेंटेज फॉर्म में या सी C P C G P के फॉर्म में। गाइस जैसे कई सारे स्टूडेंट जिनके परसेंटेज आती थी लेकिन बीच में गाइस आपको सी जी पी आना स्टार्टेड हो गई थी, तो जो भी आपको सी जी पी I grade मिले थे वो आप यहाँ पर नीचे ग्रेड मेंशन कर सकते हो। आप परसेंटेज करो तो यहाँ पर परसेंटेज आपको लिखना पड़ेगा टोटल। अगर आप सी जी पी करते हो तो आपको सी जी पी लिखनी पड़ेगी, जैसे गाइस आपकी seven point eight, seven point nine, eight, nine, क्योंकि आप गाइस टेन के अंदर ही आपको सी जी पी प्रोवाइड होती थी। एंड गाइस इसमें लिखना होगा आपको मैक्सिमम मार्क्स जितने मार्क्स हैं, और यहाँ लिखना होगा आपको ऑब्टेन मार्क्स जितने आपको मिले हैं। गाइस अगर आप सी जी पी वाले स्टूडेंट हो तो आप सी जी पी टोटल टेन में से मिलती है, तो गाइस आप यहाँ मैक्सिमम मार्क्स में टेन क्लिक करेंगे और ऑब्टेन में जो भी आपको सी जी पी मिली है गाइस वो लिखेंगे। और गाइस अगर आपको डायरेक्टली मार्क्स मिले हैं तो गाइस आप इजीली कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाइस उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर ऑटोमेटिक परसेंटेज बन जाएगी। इसको करने के बाद गाइस ट्वेल्थ के स्टूडेंट, जो भी ट्वेल्थ का जो आपका रिजल्ट अभी आया है उसका पासिंग एंड गाइस अपना registration process, I mean आपका पासिंग ईयर जो गाइज ये जो करंट चल रहा है, जो पिछले साल के स्टूडेंट है या जो उससे भी पिछले साल के स्टूडेंट है वो भी फिल कर सकते हैं गाइज, क्योंकि इसकी मैक्सिमम एज ट्वेंटी फोर है तो वो भी फिल कर सकते हैं, कोई इतनी बड़ी इनफ बात नहीं है। And guys roll number fill करेंगे, बोर्ड आपको दोबारा से बताएंगे, इंस्टीट्यूट का एड्रेस देंगे। जैसे गाइज आप बोर्ड पे क्लिक करेंगे अपने कि आप सेंट्रल बोर्ड से हैं, ठीक है, तो गाइज उसके बाद अपना स्कूल का नाम, जिस भी आप स्कूल से आपने अपना पास किया है तो गाइज वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। एंड गाइज बात आती है अब आपके सब्जेक्ट की। गाइज बात कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि हम कौन सर कौन से सब्जेक्ट फिल करें। गाइज मैं आपको क्लियरली बताता हूँ, आपको टोटल फाइव सब्जेक्ट फिल करने हैं, जिसमें से एक लैंग्वेज सब्जेक्ट होना मैंडेटरी है, यानी कि आपको लैंग्वेज सब्जेक्ट नहीं छोड़ सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल कई सारे स्टूडेंट हैं जिनके पास टेंथ में संस्कृत नहीं होती, तो उस केस में उनके पास हिंदी होती है और इंग्लिश होती है, तो हिंदी और इंग्लिश में से गाइज उनको एक लैंग्वेज सब्जेक्ट लेना जरूरी है। अगर आपके पास एडिशनल भी है, आपके पास टोटल छः सब्जेक्ट हैं या फिर अदर सब्जेक्ट्स हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको ओनली टॉप फाइव लेने हैं। गाइज आप कोई भी सब्जेक्ट जोड़ जोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप दो लैंग्वेज के सब्जेक्ट भी जोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट लेकिन टॉप फाइव सब्जेक्ट ही होने चाहिए, ओनली फाइव। गाइस कोई से भी आप सब्जेक्ट को ऐड कर सकते हो। अगर गाइस आपके पास ओनली इंग्लिश इंग्लिश था ट्वेल्थ में या हिंदी नहीं था, तो उस केस में आपको गाइस इंग्लिश कंपलसरी लेना हो जाता है, चाहे तो उसमें नंबर ज़्यादा हो या कम हो, वो मैटर नहीं करता। ऐसे ही गाइस गाइस आपको ट्वेल्थ के मार्क्स जो उसके अंदर फिल करने हैं। गाइस जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनके अगर ट्वेल्थ में आपके पास अगर इंग्लिश नहीं था या हिंदी नहीं था, इंग्लिश हिंदी में से कोई एक सब्जेक्ट था या दोनों सब्जेक्ट थे, तो गाइस आपको लैंग्वेज फिल करना जरूरी है। अगर आपके पास इंग्लिश में था तो नंबर सबसे कम क्यों ना ही आए हो, लेकिन फिर भी आपको English as a main as a subject आपको फिल करना होगा, क्योंकि एक लैंग्वेज सब्जेक्ट होना कंपलसरी है। तो गाइस आपको कोई टोटल फाइव सब्जेक्ट मेंशन करने चाहिए, तो उसके अंदर आप अपना एडिशनल यानी म्यूजिक का या आपका पेंटिंग का, फिजिकल का, कोई भी आपका एडिशनल सब्जेक्ट हो वो भी आप इसके अंदर फिल कर सकते हो, जिसमें ज़्यादा नंबर आएंगे। जिसमें टोटल फाइव सब्जेक्ट जिनमें सबसे ज़्यादा मार्क्स आए वो आप यहाँ पर फिल करो, उनके नेम फिल करो, उसका pass guys passing status and उसके मैक्सिमम मार्क्स और उसको कितने मार्क्स मिले हैं। गाइज मेरिट लिस्ट पर होने वाला है तो आपके जिन पांच सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा मार्क्स आए हैं गाइज वही आप इसके अंदर फिल करोगे। फिल करने के बाद आप गाइज सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। गाइज जब आपने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर देंगे उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, do you agree पे क्लिक करेंगे। गाइज do you agree पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल जाएगा। गाइज ये आपका आ गया है आपका करस्पॉन्डिंग एड्रेस, आपका घर का एड्रेस आपको फिल करना होगा। एंड गाइज उसके बाद आपको अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना होगा। अगर दोनों सेम है तो गाइज सेम पे क्लिक कर देना, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप गाइज आपसे कंफर्म लेगा, कंफर्मेशन लेने के बाद नया पेज खुल जाएगा। गाइज ये आपका आ, आपकी जो भी फोटो है और आपका सिग्नेचर है गाइज वो आपको फिल करना है। गाइज याद रखना फोटो का साइज दस के बी से लेकर दो सौ के बी के बीच में होना चाहिए और डॉक्यूमेंट का साइज जो आप सिग्नेचर फिल करने वाले गाइज वो भी आपका दस के बी से दो सौ के बी के बीच में ही होना चाहिए। तो गाइज आप अपना इसको आप जे पी जी फॉर्मेट में भी फिल कर सकते हैं। तो गाइज साइज बड़ा हो जाता है तो गाइज आप उसके अलावा साइज रिड्यूस कर सकते हैं, जिसके लिए गाइज मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ how to reduce size. तो गाइज उसके लिए आप मेरे चैनल पे जाकर उस चीज़ को भी देख सकते हैं, जिसका भी लिंक गाइज मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप अगर वीडियो अगर आपके फोटो सिग्नेचर का साइज थोड़ा लार्ज रहता है तो कैसे उसको छोटा करेंगे। तो इसको करने के बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। गाइज सबमिट पे क्लिक करने के बाद फाइनल सबमिशन होगा, जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन चेक करने के लिए कहा जाएगा और उस पर क्लिक करने के बाद गाइज नेक्स्ट आपका पेमेंट मोड होगा, जिसमें आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड किसी भी कार्ड से आप उसको पेमेंट कर सकते हैं अपने टू फिफ्टी रुपीज़। गाइज उसके बाद आपका एडमिशन प्रोसेस हो जाएगा, जिसपे आपको मेल और आपको मेल आ जाएगा और साथ साथ आपको मोबाइल पे भी आपके नंबर पे भी मेंशन आ जाएगा कि आपका सबमिट लिस्ट सक्सेसफुली registration हो चुका है। एंड गाइज अगर आपको और भी कोई डाउट्स होता है या कुछ प्रॉब्लम होती है तो गाइज प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिए, तो मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। और गाइज टेन अगस्त से पहले अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। Thank you guys and best of luck for you.